दोस्तों, आपने मेरा पहला तीन क्लास को अपने दिल से चाहा, इसलिए आपको धन्यवाद। आप में से अगर कोई इसे नहीं देखे तो इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। General Studies MCQ सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बात हो असम पब्लिक सर्विस के जूनियर इंजीनियर सिविल का और असम के बारे में डिस्कस ना करें तो कैसा होगा। इस वीडियो लेक्चर में मैंने मैक्सिमम असम राज्य के बारे में डिस्कस किए ताकि आपका एक भी मार्क्स ना छूटे। हाँ, मैं हूँ Supriyo और आप देख रहे हैं Study to Crack 247। आपके लिए मेरा आज का question, which of the following country is known as the land of white elephant. निम्नलिखित में से कौन सा देश सफ़ेद हाथी के भूमि के रूप में जाना जाता है? इस क्वेश्चन के आंसर को आपको कमेंट करके बताना है, जिसका आंसर आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। आज का पहला question, the Phulguri uprising was take place. Phulguri विद्रोह कब हुआ था? इसका ऑप्शन है ए 1871, बी 1861, सी 1881 या डी 1891। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी 1861। अक्टूबर 1861 में मध्य असम के फुलगुरी क्षेत्र में किसानों ने ब्रिटिश प्रशासन के करों मतलब टैक्स का भुगतान बंद कर दिया था और इस तरह खुले तौर पर शासकों, शासकों मतलब ब्रिटिश प्रशासन के अवहेलना की, जो महात्मा गांधी के नेतृत्व में चंपारण आंदोलन से बहुत पहले हुआ था। Srimanta Sankardev was born in the year. Srimanta Sankardev का जन्म कब हुआ था? इसका ऑप्शन है ए 1550, बी 1771, सी 1449 या डी 1549। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है सी 1449। श्रीमंत शंकरदेव का जन्म अलीपुखुरी बोरदोआ नौगांव के पास हुआ था। श्रीमंत शंकरदेव के बायोग्राफी के साथ साथ बाकी महान हस्तियों के बारे में अगर आपको जानना है तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। Ali Aye Ligang is an agriculture based festival celebrated by. Ali Aye Ligang एक कृषि आधारित त्योहार है जिसे किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? इसका ऑप्शन है ए कार्बी, बी बोरो, सी मिसिंग या डी दिमासा। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है C Mising. Which one was the second film directed by Jyoti Prasad Agarwala? Jyoti Prasad Agarwala द्वारा निर्देशित दूसरी फिल्म कौन सी थी? इसका ऑप्शन है ए जयमती, बी इंद्रमालती, सी शोनित कुंवरी या डी कनकलता। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी इंद्रमालती। यह भी आप याद कर लीजिए कि ज्योति प्रसाद अग्रवाला द्वारा निर्देशित पहला फिल्म जयमती थी। The largest mangrove forest in the world located in. विश्व का सबसे बड़ा मैनग्रोव वन कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन है A Assam, B West Bengal, C Manipur या डी झारखंड। इसे आप गेस कीजिए।
इसका सही आंसर है बी वेस्ट बंगाल। सुंदरबन बंगाल की खाड़ी में गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों के संगम से बनने वाला डेल्टा में से एक मैनग्रोव क्षेत्र है। यह भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में हुगली नदी से बांग्लादेश में बालेश्वर नदी तक फैला हुआ है। In which district of Assam Sainik School is located? Sainik school Assam के किस जिले में स्थित है? इसका ऑप्शन है A Kamrup metro, B Dhubri, C Dhemaji या डी ग्वालपारा। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है D Goalpara. First women university in Assam, Assam women university located in. Assam में पहली महिला विश्वविद्यालय असम महिला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन है A Silchar, B Dibrugarh, C Jorhat या डी दौरंग। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है सी जोरहाट। जोरहाट में आसाम का पहला महिला विश्वविद्यालय असम महिला विश्वविद्यालय स्थित है। The water body separating Andaman and Nicobar is known as. Andaman और निकोबार को अलग करने वाले जल निकास के रूप में किसे जाना जाता है? इसका ऑप्शन है A ten degree channel, B fifteen degree channel, C twenty degree channel या डी ट्वेल्व डिग्री चैनल। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है A ten degree channel. Ten degree channel एक चैनल है जो बंगाल की खाड़ी में अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को एक दूसरे से अलग करता है। द्वीपों को दो समूह मिलकर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का भारतीय केंद्रीय शासित मतलब यूनियन टेरिटरी बनाता है। The intensity of earthquake is measure by. भूकंप की तीव्रता किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? इसका ऑप्शन है A seismograph, B hydrometer, C polygraph या डी बैरोमीटर। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है ए सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ द्वारा भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। In which year Assamese magazine Jonaki was first published? Asamiya पत्रिका जोनाकी पहली बार किस वर्ष प्रकाशित हुई थी? इसका ऑप्शन है ए 1889, बी 1971, सी 1762 या डी 1449। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है ए 1889। 1889 में असमिया पत्रिका जोनाकी को पहली बार प्रकाशित की गई थी। India's first atomic power plant located in. Bharat का पहला परमाणु ऊर्जा प्लांट कहाँ पर स्थित है? इसका ऑप्शन है A Jamshedpur, B Surat, C Tarapur या डी दुर्गापुर। इसे आप गेस कीजिए।
इसका सही आंसर है सी तारापुर। तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन भारत का पहला परमाणु ऊर्जा प्लांट था। यह प्लांट का निर्माण 1962 में शुरू किया गया था और 1969 में चालू हो गई थी। 320 मेगावाट के तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन में 160 मेगावाट के दो बॉइलिंग वाटर रिएक्टर थे, जो एशिया में पहला था। बहुत मेहनत करके आपके लिए ये सब वीडियो लाया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे एक लाइक कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके आगे के वीडियो बनाने में। तो next question, the liquid use in simple barometer. साधारण बैरोमीटर में उपयोग होने वाला द्रव्य कौन सा है? इसका ऑप्शन है A mercury, B alcohol, C diesel या डी वाटर। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है ए मरकरी। मरकरी साधारण बैरोमीटर में उपयोग होने वाला एक द्रव्य है। McMahon line lies between which of the following countries? McMahon रेखा निम्नलिखित में से कौन से देश के बीच स्थित है? इसका ऑप्शन है A India Pakistan, B India Sri Lanka, C India China या डी इंडिया अफगानिस्तान। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है C India and China. McMahon line India and China के बीच है। दूसरी तरफ इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच रेडक्लिफ लाइन है। इंडिया और अफगानिस्तान के बीच डुरंड लाइन और इंडिया श्रीलंका के बीच पाल्क स्ट्रेट है। इसे भी आप याद कर लीजिएगा। The Medam Mephi festival is celebrated by. Medam Mephi उत्सव कौन से जनजाति द्वारा मनाया जाता है? इसका ऑप्शन है A Rabha, B Karbi, C Bodo या डी आहोम। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है डी आहोम। आहोम जनजाति द्वारा मेदाम मेफी का उत्सव मनाया जाता है। हमने असम आर्ट्स एंड कल्चर के ऊपर एक ई बुक बनाया जिसका डिमांड दिन दिन बढ़ती ही जा रही है। अगर आपको चाहिए तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। How long is half marathon? Half marathon कितनी लंबी होती है? इसका ऑप्शन है A 21 kilometre, B 27 kilometre, C 12 kilometre या डी 20 किलोमीटर। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है 21 kilometre, A 21 kilometre. 13.1094 mile या 21.0975 किलोमीटर की सड़क दौड़ को हाफ मैराथन कहा जाता है और फुल मैराथन 26.219 माइल्स को कहते हैं। During which region Chinese traveller Hiuen Tsang visited Assam? किसके शासनकाल में चीनी यात्री ह्यूएन सांग ने आसाम की यात्रा की थी? इसका ऑप्शन है A Purandar Singha, B Bhaskar Varman, C Pushya Varman या डी गदाधर सिंह। इसे आप गेस कीजिए।
इसका सही आंसर है बी भास्कर बर्मन। भास्कर बर्मन के शासनकाल के दौरान चीनी यात्री ह्यूएनसांग असम की यात्रा की थी। Zika virus disease transmitted through, Zika virus रोग किसके माध्यम से फैलता है? इसका ऑप्शन है A dog, B mosquito, C cat या डी रेट। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी मॉस्किटो। मॉस्किटो के काटने से, मच्छर के काटने से जीका वायरस रोग होता है। Itakhuli war was fought against Mughal during the reigns of. Itakhuli युद्ध मुगल के विरुद्ध किसके शासनकाल में लड़ा गया था? इसका ऑप्शन है A Sukaphaa, B Gadadhar Singha, C Jogeshwar Singha या डी पुरंदर सिन्हा। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी गदाधर सिन्हा। गदाधर सिन्हा के शासनकाल में इटाखुली युद्ध मुगलों के विरुद्ध में लड़ा गया था। यह युद्ध 1682 में लड़ी गई थी। Sundarban was declared as World Heritage Site because of its. Sundarban को वर्ल्ड हेरिटेज साइट किस लिए घोषित किया गया था? इसका ऑप्शन है A mangrove forest and biodiversity के लिए, बी रिवर डेल्टा के लिए, C nearest to the Bay of Bengal के सामने होने के कारण, या ऑल ऑफ द अबव। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है ए मैनग्रोव फॉरेस्ट और बायोडाइवर्सिटी के कारण सुंदरबन को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। Which among the following is the first country to grant national voting right to women? निम्नलिखित में से कौन सा देश महिलाओं को राष्ट्रीय मतदान का अधिकार प्रदान करने वाला पहला देश है? इसका ऑप्शन है A England, B USA, C New Zealand या डी स्पेन। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है सी न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड देश महिलाओं को राष्ट्रीय मतदान का अधिकार प्रदान करने वाला पहला देश है। Maniram Dewan and Piyali Barua was hang on. Maniram Dewan और पियाली बरुआ को कब फांसी दी गई थी? इसका ऑप्शन है ए 1857, बी 1858, सी 1885 या डी 1875। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी 1858। 26 फरवरी 1858 को मनीराम देवान और पियाली बरुआ को फांसी दी गई थी। World food day is on. विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? इसका ऑप्शन है A sixteen October, B fifth June, C fourteenth November या नॉन ऑफ द अबव। इसे आप गेस कीजिए।
इसका सही आंसर है ए सिक्सटीन अक्टूबर। सिक्सटीन अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है। रास्टिंग ऑफ आयरन इज, लोहे में जंग किस कारण लगता है? इसका ऑप्शन है A a photochemical process, B an electroanalytical process, C an electrochemical process या नॉन ऑफ द अबव। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है सी एन इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस के कारण लोहे में जंग लगता है। Bt cotton was developed using the gene from, Bt कपास का विकास किसके जीन के प्रयोग से किया जाता है? इसका ऑप्शन है A virus, B bacteria, C fungus या डी नॉन ऑफ द अबव। इसे आप गेस कीजिए। इसका सही आंसर है बी बैक्टीरिया। बैक्टीरिया के जीन के प्रयोग से बीट कपास का विकास किया जाता है। वीडियो के शुरू में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, which of the following country is known as the land of white elephant. निम्नलिखित में से कौन सा देश सफ़ेद हाथी के भूमि के रूप में जाना जाता है? और इसका सही आंसर है थाईलैंड। आज का लेक्चर मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। बाकी का लेक्चर आपको नेक्स्ट क्लास में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर करके दूसरों को सीखने का मौका दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको वीडियो मिल सके। Thanks for watching.